महात्मा गांधी ने कहा था हतकरधा उत्योग मूल भारत के ग्राम रूपी संदर्य का सूरच है ऐसी ही एक सोयम सेवी संस्था है रिशिकेश की भारतिय ग्राम उत्थान संस्था यहां ज्यादातर रिशिकेश के इस्थानिय लोगों को रोजगार प्रदान कर स्वावलंबी बनाने के लिए सरकार पूरी तरह से ततपर है भारतिय ग्राम उत्थान संस्था रिशेकेश की खुबसूरत वादियों में स्थित एक बहु आयाम संगठन है जिसका उत्देश यहां के पहाडी और दुर्गम शेत्रों का विकास करना और वहां रहने वाले लोगों में रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना है मेरा नाम अनिल है और मैं भारतिय ग्राम उत्थान संस्था में अजिन चार्ज काम दर रहा हूं हमारी जो यह संस्था है यह इसको चौबीस साल पूरे हो रुखे हैं और हम चौबीस साल से रूर्ड अलेमें में काम कर रहे हैं इसका जो इस संस्था का में उद्देश है वो हैंडलोम और हैंडिकार्ट बेस्ट और्ग्राइशन होने के नाते हम काफी लोगों को रोज़गार के माद्रम से जोड़ने का परियास कर रहे हैं यह संस्था गड़वाल मंडल के तिहरी, पौडी, दहरादून, हरित्वाल, चमोली जैसे जिलों में सफलता पूर्वक काम कर रहे हैं और यह संस्था राज्य के बाकी शेत्रों में भी काफी तेजी से लोगोप्री हो रही हैं अपने लक्षे को पूरा करने के लिए यह संगठन स्थानिय कच्चे माल पर आधारित रोजगार पर ज्यादा जोल देता है टिकाओ हस्त शिल्पकला, हतकरधा, हैंडलूम, जूट, कपास, उन और कालीन इसके महत्वपून उत्पाद हैं संस्था के उत्पादों में ज्यादा तर हैंडलूम और हैंडी क्राफ्ट की चीज़े आती हैं जिनसे शॉल, ब्लेजर, मफलर, मेड़शीट, चादर और ग्रिफ सज्जा की वस्तुएं आती हैं इसके अलावा हमारे पास जूट प्रोड़क्ट है घ्राइब जूट की मांद्यम से वह उविह सरकार वशमतर अले के संव्योग से हम पूरे सातों टो जिलो में काम कर आयए रीक वक्रवॉन मिम्स अस्में हमें चार प्रोटप्स गुआज़ीजाे नाबाड के सहयोग से करीब 200 स्वयम् सेवक शमु संस्था के अंतरगत आते हैं और करीब 2000 महिलाएं यहाँ पर सफलता पूर्वक काम कर रही है मूल रूप से संस्था में औनी कपड़ों खौन होता है पर यहां इसके अलावा भी कई उत्पाद हैं जैसे बास के टोकरी, गमले, डमरू, जूट के बैग, टिफिन बैग, फाइल कवर, पर्स, हैंड बैग, टेबल और डूर मैट, पान बैग, शॉपिंग बैग, फल बैग, जूते चपल, लेटर होल्डर, मुबाइल कवर, टीव सीनरी आदी, अपर रोट धालवाला स्थित भारतिय ग्रामोत्थान संस्था उत्तराखंड की पहली यूनिट है, उत्पादों की बिक्री के लिए इस संस्था का प्रमुक केंद्र, रिशिकेश के राम जूहूला बाजार में उत्तराखंड इम्पोरियम के नाम से स्थित ह इस संग्ठन में और भी कई प्रकार की कारिक्रम चलाये जाते हैं, जैसे कारिक्रम, माइक्रो जीवन बीमा पॉलिसी, प्रशिक्षन सह उत्पादन केंद्र, स्ट्रीट वॉयेज रिहाबिलिटेशन, पंचायती राजजागरुकता शिवर, बुनकर कल्यान कारिक्रम, स्वारोजगार संबंधी व्यवसाइक पाठिक्रम, आदी, प्रती वर्ष हज सारों लोग इस संस्था से जुड़कर, अलग-अलग स्टर पर ट्रेनिंग लेते हुए, संस्था द्वारा दिये गए सोयधाओं का लाब उठाते हैं। हमारे पास इस से में लोकल फाइबर बेस प्रोग्राम है, लोकल फाइबर बेस में हमारे यहां का भीमल एक लोकल फाइबर होता है, जिसका बॉट्निकर में ग्रीज आप्टिवाया है, उसके हम फोकेसली काम कर रहे हैं। इसके साथ भारा सरकार के वस्मुंत राले के तहर कारी अलेव का साथ फासिल के माद्धन से सहस्ता को एक कॉमन फैसिलिटी सेंटर पिछले दो सालों में मिलावा हैं इस संस्था के होने से यहां के भेड़ पालकों को कार्डिंग गिलिंग और वीविंग के लिए दोर तेराज के शेत्रों में नहीं जाना पड़ता उत्पादों की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए यहां एक फिनिशिंग यूनिट एवन एक टेस्टिंग लैप भी है जहां उत्पादों की गुणवत्ता जाज करने के बाद इन्हें बिक्रे के लिए जगा जगा मार्केट में भेजा जाता है विमल फाइबर, हरसीन और धनसाजी उन, तुइसिट पेदर यहां के प्रमुख उत्पादों में से हैं यहां के उन से बने ग्लोवर्स की मांग उत्पादन से कहीं अधिक रहती है फिनिशिंग यूनिट में यहां के उत्पाद कच्छे माल के रूप में विभिन प्रक्रियाओं से गुजरते हैं यहां बनाए गए कपड़े देखने में भले ही काफी मुलायम, आरामदायक वह खुबसुरत लगते हों पर इन्हें बनाने के लिए काफी महनत वह समय लगता है तकनी वह मशीनों के सहारे धागेवा उन बनाने की प्रक्रिया कई चर्नों से गुजरती है मुख्य रोप से यह प्रक्रिया आठ चर्नों में पूरी की जाती है पहली प्रक्रिया डस्टिंग होती है जिसमें डस्टर मशीन की सहायता से भेड के कच्चे उनकी पहली सफाई की जाती है इस चर्न में मुख्य तह उन से धूल मिट्टी हटाई जाती है उसके बाद आता है विलोईंग विलो मशीन में मिटल के ब्रेश वाले रोलर से उनको सुलजाने के प्रक्रिया को हम विलोईंग कहते हैं जिससे उन थोड़ा मुलायम फाइबर में बदल जाता है कार्डिंग चरण में कार्डिंग मशीन के द्वारा उनको रोलर्स की सहायता से पूरी तरह सुलजाते हैं और उनके मुलायम रोल्स बनाते हैं गिलिंग में उन को चार मशीनों से निकालते हुए और ज्यादा सुलजाने की कोशिश की जाती है जिससे इसके फाइबर्स बिलकुल अलग-अलग हो जाएं इन चार मशीनों में आते हैं गिलबॉक 2x2, गिलबॉक 4x4, बॉबनर बीहेड और बॉबनर 36 एक मशीन से दूसरे मशीन होते हुए उन और भी पतला होता जाता है गिलिंग प्रक्रिया से निकले उन के रूप को टॉफ कहते हैं अगले चरण स्पिनिंग का इस्तमाल धागा बनाने के लिए होता है स्पिनिंग मशीन टॉफ को खीच कर घुमाते हुए उसे मजबूत धागे का रूप देती है इस तरह मुलायम टॉफ मजबूत धागे में बदल जाता है ट्विस्टिंग और वाइंडिंग प्रक्रिया में मशीनों की सहयता से धागों के रोल त्यार किये जाते हैं अगले चरण में बाइंडिंग होती है यह उन को रील में बाधने की अंतिम प्रक्रिया होती है कोन बाइंडर मशीन और चीज बाइंडर मशीन अंतिम दो मशीन होते हैं जो उन के रोल बनाने का काम पूरा करते हैं अंतिम चरण है वार्पिंग और वीविंग इस चरण में अब तक बनाए गए धागों या उन को हाथों या मशीनों की सहायता से बुन कर कपड़े में ढालना होता है एक-एक धागे को सही जगा वा सही रंग के सा सजाना सारी प्रक्रियाओं में सबसे अहम और कटीन होता है वीविंग से धागे और उन के रोल कपड़े के टुकड़ों में बदल जाते हैं जो की दो सेट धागों से बनता है भारतिय ग्राम उत्थान संस्था एक ऐसी संस्था है जो ना सिर्फ रशिकेश के स्थाई लोगों को स्वावलंबी बना रही है बलकि अपने उच्च गुण मत्ता की उत्थादों को राश्ट्रिय वा अंतरराश्ट्रिय मार्केट में लोकप्रिय भी कर रही है लोग यहां की उत्थादों को पसंद करते हैं वा इसी लोकप्रियता की वज़े से इनकी मांग दिनों दिन बढ़ती जा रही है भारती ग्राम उत्थान संस्था, ग्राम उत्थान भवन, अपर रोड, धालवाला, पोस्ट मुनी की रेती, कैलाश गेट, रिशिकेश, जिला, टिहरी गढवाल, उत्तरांचल और जानकारी के लिए संपग करें, मोबाइल नमबर 9411 392967, लैंड लाइन नमबर 0135 2433 658 या 2416496 आप इमेल भी कर सकते हैं, इमेल आइडी है, contact at the rate of bgs.उत्तराखंड.com प्लास अट्चनांचतरारराई हुष भी बीर कुछतराई आवस्टराई है, प्लास ओड़गा बीर प्लास, चारसाई भी कि भी रोगषि के संप दूट्यांचतराउ कैंज्षि के लिए भी मैुट्टे अज्टाज़, आभी मैँ भी मैंँकंपूचतर्डाई तुदा गुमरी यकान्या बियर अभाव बियर अभाव बियर अभाव तुदा महाल अभाव ताज तुदा मिनन रकुदू तुदा कुमरी यकान्या अभाव अभाव अँटी को भी खिलातो और हम जो हमें जो खिलाते हैं येस चलो ठीक है गुड़ भोक लगी थे हमारे बच्चों को यहां पर उमेने सारा बताया उसके बाद नहां की जो लोकल मिठाई कटौली मिठाई यजन रहे बच्च शन छी वह जोसे खेंजिश दॉख में चुमते हूं यह पट यादगा रहनी वाली ए आपने तो पाढ शालां मस्दी के पाढ शालाऊ अपनी तो पाढ शालां मस्दी की पाढ शाला जड़ दो झाल कर दो